Now next model create कर लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे जो नेक्स्ट मॉडल है वो है वीडियोस के लिए ओके तो हमें किसी कोर्स के अगर वीडियोस ऐड करने हैं तो उसके लिए हम मॉडल क्रिएट करेंगे। तो उस वीडियो में कोर्स रहेगा सीरियल नंबर रहेगा कि वीडियो नंबर क्या है इसका। देन इसके बाद रहेगा यूआरएल क्या है उसका ओके then is preview और टाइटल तो ऐड कर लेते हैं इन चारों को ओके तो चलते हैं वी एस कोड में वापस और यहाँ पर हमने क्रिएट किया हुआ है कोर्स डॉट पी वाई में टैग्स के लिए, ठीक है? आ, वैसे हमने कोर्स प्रॉपर्टी के लिए किया है, ठीक है? तो एक काम कर लेता हूँ, मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे एक और नया फाइल ऐड कर लेते हैं, ठीक है? नया फाइल ऐड करेंगे मॉडल्स के अंदर, मॉडल्स जो हमारा फोल्डर है इसके अंदर एक नया फाइल ऐड किया। इस फाइल को नाम दे देता हूँ मैं वीडियो, तो मैंने इसको कहा video dot P Y, okay ना यहाँ पर हमको क्लास क्रिएट करना, तो मैंने इसको पेस्ट कर दिया यहाँ पर। इसको मैं नाम दूंगा वीडियो, ओके वीडियो नाम देना है, वीडियोज़ नहीं, वीडियोज़ ऑटोमेटिक डेटाबेस में क्रिएट हो जाता है। ना मॉडल्स को हमें इंपोर्ट करना है, सो मॉडल इंपोर्ट करेंगे। सो ये रहा django डॉट डी बी से इंपोर्ट करते हैं मॉडल, मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया एंड then इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया, परफेक्ट है। ना यहाँ पर मुझे क्या क्या चीज़ें ऐड करनी है, तो वीडियो का कोई डिस्क्रिप्शन मैं नहीं देना चाहता हूँ, आप चाहते हैं तो दे दीजिए हर वीडियो के बारे में अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो। ओके, तो मैं यहाँ पर एक टाइटल ऐड करना चाहता हूँ जो कि केयर फील्ड रहेगा। मैक्स लेंथ इसका क्या है, सो इसका जो मैक्स लेंथ है मैं इसको फिफ्टी कर देता हूँ, ठीक है, या फिर हंड्रेड कर देते हैं। तो हंड्रेड कैरेक्टर का जो टाइटल है वो आप दे सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। नल फॉल्स है, तो ये जो टाइटल है वो देना ज़रूरी है, रिक्वायर्ड फील्ड है। ओके, इसके बाद ये जो वीडियो है इसको किस कोर्स से बिलोंग करता है, तो यहाँ पे हमने कोर्स दे दिया, कोर्स फॉरेन की है तो कोर्स को हमें इंपोर्ट करना है। सो कोर्स इंपोर्ट करेंगे फ्रॉम कोर्सेज डॉट मॉडल्स और यहाँ से हमें इंपोर्ट करना है कोर्स, तो ये हमने यहाँ पे कोर्स इंपोर्ट कर लिया, तो ये आ गया कोर्स, परफेक्ट। एब्स्ट्रैक्ट नहीं है ये, तो मैंने इसको यहाँ से रिमूव किया। एंड then और क्या ऐड करना है इसमें, तो इसमें रहेगा एक सीरियल नंबर, या फिर मैं इसको इंडेक्स बोल सकता हूँ क्या, इंडेक्स, या फिर मैं सीरियल नंबर ही रख देता हूँ उसको, ठीक है। सो मैं यहाँ पे ऐड करूँगा सीरियल नंबर, देन यूआरएल और इज प्रीव्यू, क्या ये प्रीव्यू वीडियो है, मतलब फ्री में भी इसको देखा जा सकता है या फिर नहीं। ओके, तो चलते हैं ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मुझे ऐड करना है सीरियल नंबर जो कि एक इंटीजर फील्ड होगा, तो कोर्सेज में जाके मैं जो इंटीजर फील्ड है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने इसको ऐसे कॉपी किया एंड देन मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट किया। लेंथ को मैं चेंज करूँगा, मैंने इसको नाम दिया सीरियल अंडरस्कोर नंबर, तो ये हो गया serial number, perfect. Integer field है, null is equal to false, false है, मतलब डिफॉल्ट कोई ना कोई वैल्यू यहाँ पे देना जरूरी है। ओके, इसके बाद इसमें रहेगा यूआरएल, तो हम जो वीडियो है उसका पूरा यूआरएल सेव नहीं करेंगे। ओके, तो चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एक वीडियो। तो ये यहाँ पे मेरा यूट्यूब चैनल है, इसमें अगर कोई भी वीडियो हम देखते हैं तो अगर इस वीडियो का मैं लिंक कॉपी करता हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पर कहा गेट शेयरेबल लिंक, ओके, जो मैंने लिंक है इसको कॉपी किया और उसको मैंने पेस्ट किया। मैं आगे आपको बताऊंगा यूट्यूब चैनल कैसे क्रिएट करना और उसमें वीडियो कैसे अपलोड करते हैं। तो हर एक वीडियो का एक यूनिक यहाँ पे आईडी है, हर यूट्यूब वीडियो का एक यूनिक आईडी है। तो ये जो आईडी है इसको मैं सेव करूंगा, मैं पूरा यूआरएल सेव नहीं करूंगा, ठीक है। तो यूआरएल सेव नहीं करना, जस्ट आईडी सेव करना। मैं इसको यूआरएल नहीं बोलूंगा, मैं इसको कहूँगा वीडियो आईडी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्रिएट कर लेता हूँ, मैंने कहा video underscore ID is equal to, ये कैर फील्ड रहेगा, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ।
तो ये ज़्यादा बड़ा नहीं होता है तो मैक्सिमम लेंथ जो है इसका मैं इसको टेन रखूँगा, या फिर मैं इसको कर देता हूँ twenty. Null is equal to false मतलब कि वीडियो आईडी देना आपको ज़रूरी है। तो जो वीडियो आईडी रहेगा यहाँ पे हम इसके यूआरएल क्रिएट कर सकते हैं बाद में। ओके, इसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी है इसमें यूआरएल हो गया हमारा, जिसको मैंने कहा वीडियो यूआरएल। इसके बाद मुझे यू इस प्रीव्यू ऐड करना है। इस प्रीव्यू मतलब क्या, ये प्रीव्यू है तो मैं इसको कॉपी करूँगा कोर्स से, जिसमें हमने बूलियन यूज़ किया एक्टिव वाला, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ ताकि मेरा थोड़ा सा यहाँ पे टाइम सेव हो जाएगा। ओके, उसको मैं चेंज करूँगा, मैंने इसको कहा is underscore preview. Is preview, क्या ये प्रीव्यू वीडियो है? तो अगर इसका ट्रू है मतलब कि प्रीव्यू है, फॉल्स है मतलब प्रीव्यू नहीं है। तो उसका जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है मैं इसको रखूँगा फॉल्स, मतलब कि आ, हर वीडियो जो है फॉल्स रहेगा डेटाबेस में, तो हर एक वीडियो को हम फॉल्स रखेंगे। इसका मतलब ये है कि कोई भी वीडियो अगर आप ऐड करते हो तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू फॉल्स है, इसका मतलब ये है कि वो प्रीव्यू नहीं है। तो आप स्टार्टिंग की पाँच से छः वीडियो को प्रीव्यू रख सकते हो, तो आपको जाके वहाँ पे मैनुअली करना पड़ेगा, इसको सेट करना पड़ेगा, preview is equal to true, इस तरह से। ओके, तो ये आ गया वीडियो के लिए क्रिएट किया। ना इसका हमें डेटाबेस में टेबल क्रिएट करना है, सो इसको पहले इनिट डॉट पी वाई में इंपोर्ट करेंगे। सो यहाँ पर मैं इंपोर्ट करूँगा, तो मैंने यहाँ पर कहा from courses dot models, courses dot models dot, यहाँ पर है वीडियो, यहाँ से मुझे इंपोर्ट करना है वीडियो क्लास। ओके, तो यहाँ पे मैं इंपोर्ट करूँगा वीडियो क्लास, परफेक्ट है। नाउ यहाँ पर हमें टेबल क्रिएट करने के लिए हम मेक माइग्रेशन माइग्रेट कमांड को रन करेंगे। सो कंट्रोल सी किया, टर्मिनेट किया टर्मिनल में जो भी चल रहा था। नाउ यहाँ पे हम कहेंगे Python manage dot P Y make migrations. Okay perfect. Now next command है माइग्रेट। सो अगेन हमने रन किया माइग्रेट, तो यहाँ पे जो वीडियोस नाम का जो टेबल है वो क्रिएट हो गया। अब हमें क्या करना है, इसे ऐड करना है अपने एडमिन साइट में। तो चलते हैं एडमिन साइट में ऐड करेंगे, एडमिन डॉट पी वाई में जाएंगे, यहाँ पर हम इंपोर्ट करेंगे वीडियो। तो ये मैंने इसको इंपोर्ट किया वीडियो को। ना इसे रजिस्टर करना है तो मैंने इस लाइन को कॉपी किया, यहाँ पर जस्ट मैं डायरेक्टली वीडियो यहाँ पे पास करूँगा। नाउ सेव किया, चलते हैं एप्लीकेशन को अगेन हम रन करेंगे। सो कमांड को मैंने रन किया Python manage dot P Y run server, perfect. Now चलते हैं अपने ब्राउज़र पे और होम पेज पे चलते हैं। तो ये आ गया होम, यहाँ पे वीडियोस, ठीक है। मान लीजिए मैंने एक कोर्स ऐड कर दिया, नाउ चलते हैं वीडियोस ऐड करने हैं उस कोर्स में। तो यहाँ पर आएंगे तो हमें टाइटल देना वीडियो का, कौन से कोर्स के लिए है ये, और उसके बाद देना मुझे सीरियल नंबर और फिर वीडियो आईडी, क्या प्रीव्यू है या फिर नहीं, देन सेव कर देंगे। तो आप देखेंगे अगर मेरे कोर्स में पचास वीडियोज़ हैं, फिफ्टी वीडियोज़ हैं, तो फिफ्टी टाइम्स मुझे हर बार यहाँ पे कोर्स जो है सेलेक्ट करना पड़ेगा बार बार, तो थोड़ा सा यहाँ पे भी रिडंडेंसी हो रही है, पर ये भी सही है, यहाँ पे भी आके हम उसको ऐड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यही चीज़ मैं कोर्सेज में भी चाहता हूँ कि जब हम कोर्सेज ऐड करें, जैसे मैं जाऊँगा ऐड कोर्सेज में, तो जैसे हम यहाँ पे लर्निंग डिस्क्रिप्शन ऐड कर रहे थे वैसे ही लास्ट में हम वीडियोस भी ऐड कर सकें, तो उसके लिए सेम चीज़ हमको करना है। तो जब हम कोर्स ऐड करेंगे लगे हाथ वहाँ से वीडियो भी ऐड कर सकते हैं।
तो यहाँ पे अगेन हम क्रिएट करेंगे तो उसको मैंने लाइन को कॉपी किया इस वाली क्लास को। यहाँ पर मुझे क्रिएट करना है वीडियो एडमिन, तो मैंने इस लाइन को कॉपी किया, यहाँ पे मैंने कहा वीडियो एडमिन, या ये किस मॉडल के लिए है, तो ये वीडियो एडमिन वीडियो मॉडल के लिए है। परफेक्ट। नाउ इस इनलाइन में हम लास्ट में ऐड कर देंगे वीडियो। तो यहाँ पर मुझे ऐड करना वीडियो एडमिन, और ना उसको भी अगर रजिस्टर करना है, अगर आप अलग से वीडियो ऐड करना चाहते हो तो आप इसको यहाँ पर रजिस्टर कर दीजिए, अदरवाइज ये साथ में तो दिखेगा ही कोर्स में, ठीक है। तो दोनों जगह दिखेगा, तो दोनों चीज़ें हम रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं पेज को अगेन हम रिलोड करेंगे। तो अब आप यहाँ पे देख पाएंगे जो कोर्स आप ऐड करेंगे, कोर्स को ऐड करते करते साथ में आप यहाँ पे वीडियोस भी ऐड कर सकते हैं लास्ट में। तो वीडियो का टाइटल दे दीजिए, वीडियो टाइटल देते जाएंगे यहाँ पे, वीडियोस का आप सीरियल नंबर पास करते जाइए, वीडियो आईडी पास करते जाइए, इस प्रीव्यू। तो यहाँ पर अगर देखेंगे आप एक साथ कर सकते हैं मल्टीपल। तो अगर 50 वीडियोस हैं तो आप इसको प्लस प्लस करके इसमें मल्टीपल आप जितने वीडियोस हैं लाइन से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, और ऐड करने के बाद उसको आप आसानी से अपडेट भी कर सकते हैं। परफेक्ट है। तो ये जो काम है ये काफ़ी आसान हो जाता है अगर एक ही फॉर्म के नीचे सारी वैल्यूज आ जाती है, ठीक है। तो इस तरह से काफ़ी बड़ा फॉर्म हो गया है, पर हाँ ये थोड़ा आसान होता है, इसलिए मैंने ये आपको यहाँ पे बताया। परफेक्ट है। तो मुझे लगता है कि ये सबसे अच्छा यहाँ पे लगता है जब हम इस तरीके से उसको ऐड करते हैं। तो ये जो अभी दिख रहा है ये आपको टेबल के फॉर्म में दिख रहा है। अगर आप इसको टेबल के फॉर्म में नहीं क्रिएट करना चाहते तो यहाँ पर हम दूसरी क्लास है जिसको हम अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे ये वीडियो एडमिन है, इसको टेबुलर इनलाइन ना करके हम यहाँ पे दूसरे तरह से स्टैक्ड इनलाइन कर सकते हैं। सो स्टैक्ड इनलाइन में क्या होगा, जो अभी यहाँ पे टेबल आपको शो हो रहा है टेबल शो नहीं होगा, वो एक के नीचे एक अप शो होंगे, ठीक है। जब मैंने पेज को रीलोड किया तो अभी आप देखेंगे आप वीडियो ऐड करते हैं तो अभी वीडियो ऐड करने का जो एक फॉर्म है ये कुछ इस तरह से आया, एक वीडियो दो वीडियो, पर ये थोड़ा सा रिडंडेंट है, ठीक है। फॉर्म ज़्यादा बड़ा हो जाएगा अगर हम 50 वीडियोज़ ऐड करेंगे। तो टेबुलर वाला जो है वो काफ़ी आसान है और उसमें जो है आपको यहाँ पे स्पेस भी काफ़ी कम लगता है और एक नज़र में सारा जो वीडियोज़ हैं वो आपको देखने मिल जाते हैं। सो मुझे लगता है स्टैक्ड यूज़ ना करके हमको टेबुलर यूज़ करना चाहिए अगर मल्टीपल फील्ड नहीं है। तो अभी यहाँ पे चार ही फील्ड है तो ठीक है टेबुलर, लेकिन अगर यहाँ पे दस फील्ड होती तो एक टेबल इतना बड़ा बन जाता कि पेज पूरा फेल हो जाता, क्योंकि यहाँ पे चार ही फील्ड है, इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि टेबुलर वाला जो यूज़ कर रहे हैं हम ये बेस्ट रहेगा इसके लिए, ठीक है। तो नाउ देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में और आगे मॉडल्स क्रिएट करेंगे और उससे पहले हम एक कोर्स यहाँ पे ऐड करके देखेंगे कि कोर्स यहाँ पे प्रॉपर ऐड हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, और उसके बाद हम देखेंगे बाकी के मॉडल। तो पेमेंट और यूज़र कोर्स ये बाद में देखेंगे, पहले तो हम यहाँ पे कोर्स ऐड करेंगे, ओके।